Hello friends, welcome back to my channel eight TET Vijay Vishwakarma. आज देखेंगे भौतिक विज्ञान जो कि फिजिक्स टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, क्योंकि रेलवे एनटीपीसी एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ चुके हैं, जो कि एयरफोर्स भी, क्योंकि एग्ज़ामों में साइंस बहुत पूछी जाती है। तो आज देखेंगे भौतिक विज्ञान के क्वेश्चन। चलो देखते हैं, डिस्कस करते हैं और कुछ बेसिक समझा जाएगा। वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है, तो इन तीनों को काफ़ी बेसिक से डिस्कस किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर बताएं क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर समतल दर्पण हो जाएगा, ठीक है। और जैसे कि समतल दर्पण के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, जैसे क्वेश्चन क्या बनते हैं समतल दर्पण के। पार्श्व उत्क्रमण पाया जाता है, अर्थात दाहिना हाथ उठाने पर, समझना इस बात को, दाहिना हाथ उठाने पर बायां हाथ उठा दिखना, ठीक है। अगर दाहिना हाथ उठाते हैं तो बायां हाथ दिखाई देता है। जैसे कि एम्बुलेंस देखा होगा, एम्बुलेंस को उल्टा लिखा जाता है ना, तो देखा होगा आप लोग गाड़ियों में, तो एम्बुलेंस इसी समतल दर्पण की वजह से उल्टा लिखा जाता है, ठीक है। और जैसे कि आप लोग बता दें, समतल दर्पण में किसी व्यक्ति को अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए लंबाई का आधा दर्पण जरूरत होता है, ठीक है, आधा दर्पण जरूरत होता है। तो ये आप लोग समझ गए होंगे। जैसे कि और एक दो पॉइंट समझ ले, दो समतल दर्पण के बीच कोई वस्तु रखी हो, दो समतल दर्पण के कोई वस्तु रखी हो बीच में, तो जैसे कि दर्पण कितने, क्वेश्चन कैसे बनते हैं, दर्पण कितने कोण पर रखें, तो फार्मूला क्या होता है, तीन माइनस माइनस तीन सौ साठ अंश बटे थीटा, ठीक है, ये फार्मूला होता है। जैसे कि क्वेश्चन क्या बनेगा वो भी आप लोग देख लेंगे। यदि दर्पण समांतर रखे हुए अनंत होता है। क्वेश्चन जैसे कि देखें आप लोग, थीटा बराबर 45 अंश अगर दे रखा है तो कैसे रखेंगे, थीटा बराबर में 45 अंश रख देंगे, ठीक है। तो वन माइनस तीन सौ साठ बटे पैंतालीस, ठीक है। जब इसको कट करेंगे ना तो कितना आंसर आ जाएगा, सात, इसका आंसर सात आ जाएगा, ठीक है। तो और देख लेते हैं, जैसे कि थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं, ज़्यादा बेसिक से नहीं समझेंगे। और देख लेते हैं अवतल दर्पण में देख लेते हैं, ठीक है, अवतल दर्पण में देख लेते हैं, क्वेश्चन बहुत बनते हैं।
अवतल दर्पण का प्रयोग दाढ़ी बनाने का शीशा होता है, नाई की दुकान में दाढ़ी बनाने का शीशा होता है। और ईएनटी कान नाक गले जो डॉक्टर लोग लगाते हैं, समझ गए होंगे आप लोग। तो और जैसे कि सोलर कुकर, गाड़ी की हेडलाइट, ये अवतल दर्पण होता है, ठीक है। क्वेश्चन यही बनता है। और उत्तल दर्पण देख लेते हैं। उत्तल दर्पण क्या है? उत्तल दर्पण में गाड़ी के जो साइड का शीशा लगा होता है वो छोटी छोटी चीज़ों को देखने के लिए उत्तल दर्पण से ही, मतलब कि जो गाड़ी के शीशा जो बगल में लगा होता है पीछे की वस्तु देखने के लिए उत्तल दर्पण का ही शीशा लगा होता है। जैसे कि थोड़ा और एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे कि ये देखिए उत्तल दर्पण, ठीक है। उत्तल दर्पण ये क्या है? दबा हुआ होता है, ठीक है। ये उभरा हुआ होता है, ठीक है, और ये दबा हुआ होता है। तो प्रतिबिंब, प्रतिबिंब आभासी प्लस सीधा प्लस वस्तु से छोटा होता है, ठीक है। और अवतल दर्पण में, अवतल दर्पण, अवतल दर्पण कैसे बना होता है ये देखिए, ठीक है, उभरा हुआ होता है, क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है इससे, और ये दबा हुआ होता है, ठीक है। अवतल दर्पण कहलाता है ये, और ये उभरा हुआ होता है, अपोजिट होता है मान के चलिए, ठीक है। तो समझ गए होंगे आप लोग। अब चलो नेक्स्ट देखते हैं। वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, तो इसका राइट आंसर उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, इन दोनों को डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। आप लोग भी कमेंट करें, अगर आता है तो आप लोग कमेंट करते रहें, तो ताकि प्रैक्टिस बनी रहेगी आप लोगों को। तो इसका राइट आंसर बताएं, प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, आपतन कोण और परावर्तन कोण के बराबर होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा होता है, अभी आप लोगों को बताया, तो क्या होता है बताएं आप लोग? सीधा और आभासी, ठीक है, सीधा और आभासी इसका राइट। नेक्स्ट देखते हैं, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, तो इसका राइट आंसर परितारिका हो जाएगा, ठीक है। और जैसे कि लेंस के बारे में थोड़ा देख लेते हैं, क्वेश्चन बनता है, लेंस की क्षमता किससे मापते हैं? तो डायोप्टर से मापते हैं। आप लोग याद रखें किससे मापते हैं? डायोप्टर से मापते हैं, ठीक है।
और जैसे कि और लेंस के क्वेश्चन क्या बनता है, लेंस कौन सा रोग महिलाओं में होता है, रोग महिलाओं में सबसे कम होता है तो वर्धानता होता है, ठीक है, इस प्रकार क्वेश्चन बनता है, ठीक है। और जैसे कि विश्व में चार परसेंट महिलाओं को होता है, ठीक है, वर्धानता, ठीक है, वर्धानता। और पुरुष में थ्री पॉइंट फाइव होता है, पुरुषों में कम होता है, महिलाओं में ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आप लोग अगला क्वेश्चन क्या है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, चपटा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, मिट्टी। नेक्स्ट देखते हैं, जल्दी से देख लेते हैं नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है, तो एसआई मात्रक होता है, तो अभी बताया आप लोगों को, डायोप्टर, ठीक है, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, इसका कारण क्या होता है, तो कारण क्या होता है, अपवर्तन के कारण गहराई कम दिखाई देती है। देखते हैं अगला, दर्पण की चौड़ाई को दर्पण कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, दौरक। नेक्स्ट देखते हैं, सोलर कुकर में प्रयोग किए जाते हैं, तो राइट आंसर अवतल दर्पण। सोलर कुकर में अवतल दर्पण ही प्रयोग किया जाता है। जैसे अवतल दर्पण में आप लोगों को बताया था, नाई की दुकान में शीशा जो लगा होता है अवतल दर्पण का ही लगा होता है। और उत्तल दर्पण का क्या होता है, उत्तल दर्पण का गाड़ियों में शीशा लगे होते हैं पीछे देखने के लिए, वो उत्तल दर्पण का ही शीशा लगा होता है। बस यही पूछा जाता है, ज़्यादा नहीं पूछा जाता। और समतल दर्पण के बारे में आप लोग जान ही चुके हैं, काफ़ी बेसिक से बताया है आप लोगों को, तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या बनता है। अगला क्वेश्चन क्या है, रोगियों के नाक कान गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर क्या प्रयोग करते हैं। अभी आप लोगों को हमने बताया था कि नाक कान गले, दे लो क्वेश्चन मिल रहा है ना, तो आप लोग इसका कमेंट करें, इस क्वेश्चन का कमेंट करें। चलो नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, जान लेते हैं। तो इसका राइट आंसर अवतल दर्पण हो जाएगा, ठीक है। हीरा का अपवर्तनांक होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो कि 2.42, ठीक है, 242 डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, मोटर चालक के सामने लगा रहता है गाड़ी के, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, उत्तल दर्पण, ठीक है, जो कि बताए हुए क्वेश्चन है।
टॉर्च से किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है? तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, संसृत प्रकाश पुंज। अगला देखते हैं, समान नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, वास्तविक और उल्टा। ठीक है, वास्तविक और उल्टा हो जाएगा। अगला देखते हैं, नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया होती है, तो समायोजन की क्रिया क्या होती है? जो कि सिलेरी पेशियों द्वारा होता है। नेक्स्ट, किसी नेत्र की निकट बिंदु होती है, निकट बिंदु बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है ये वाला, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग इसका कमेंट करना है, ये नहीं बताएंगे आप लोगों को क्योंकि बहुत राइट आंसर है इसका, क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, तो राइट आंसर आप लोग कमेंट करें। देखते हैं, सामान्य मानव नेत्र की दूर प्रतिबिंब होता है, बिंदु होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनंत पर होता है। ठीक है, सिनेमा के पर्दों पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? जो सिनेमा मेला में देखा होगा, पर्दा जो लगा होता है किस प्रकार का होता है? तो वास्तविक प्रतिबिंब। ठीक है, कौन रंग जिसका खतरे का सिग्नल में उपयोग होता है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, लाल रंग का। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि क्वेश्चन जो जितने लाए हैं हंड्रेड क्वेश्चन, इनमें से एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोग एग्जाम देते होंगे तो मालूम चला होगा कितने क्वेश्चन मिल रहे हैं एग्जाम वाले। तो डी ऑप्शन। नेक्स्ट, किलोवाट घंटा मात्रक है, तो इसका राइट आंसर ऊर्जा का। ठीक है, अगला देखते हैं, प्रतिरोधकता का मात्रक है, तो प्रतिरोधकता का मात्रक है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ओमीटर। ठीक, ओम मीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति कहते हैं, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, जनित्र। अगला देखते हैं, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति के चश्मे लगा होता है, तो लगा होता निकटी दृष्टि दोष वाला, ठीक है, तो अवतल दर्पण, अवतल लेंस का लगा होता है। ठीक है, तो आप लोग समझ गए होंगे, अवतल लेंस का लगा होता है। जैसे देखें, प्रतिबिंब वास्तविक प्लस उल्टा, छोटा या बड़ा या बराबर, बहुत छोटा बहुत बड़ा। ठीक है, अपवाद क्या होता है? यदि वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच में हो, यदि फोकस, यदि वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच में हो, जैसे कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे, बड़ा आभासी प्लस सीधा, ये अपवाद है। बाकी जितना बताया उतना पूछा जाएगा, तो याद रखें इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अवतल लेंस। ठीक है, तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा हो जाता है? तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा हो जाता है? तो कैसा हो जाता है, कोई चीज़ अगर लाइट आंख में लगाओगे तो क्या आंख खुली रहेगी क्या? नहीं ना, तो छोटा हो जाएगा, बिल्कुल से छोटा हो ही जाता है मतलब, ठीक है। तो इसका अगला देखें, दूरदृष्टि दोष वाली आंखें साफ साफ देख सकती हैं, तो साफ साफ देख सकती हैं, तो इसका सी ऑप्शन दूर की वस्तुओं को, ठीक है। नेक्स्ट, मानव नेत्र में जो बिंदु प्रकाश के लिए बिल्कुल सुग्राही नहीं रहता है होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अध बिंदु, जो कि बी ऑप्शन राइट आंसर, ठीक है। मानव नेत्र में होता है, मानव नेत्र में होता है तो क्या होता है? जो कि उत्तल लेंस होता है। नेक्स्ट, वास्तविक सूर्यास्त और आभासी सूर्यास्त के बीच लगभग कितने समय का अंतर होता है? तो दो मिनट का अंतर केवल होता है, आप लोग याद रखें। इंद्रधनुष किस प्रकार का स्पेक्ट्रम है? तो बताएं, ए ऑप्शन प्राकृतिक स्पेक्ट्रम, ठीक है। नेक्स्ट, अत्यधिक ऊंचाई पर प्रकाश में वायुयान से सफर करने पर आकाश का रंग कैसा दिखता है? आकाश का रंग कैसा दिखता है? तो जो कि काला दिखेगा ना, काला दिखता है इसका राइट आंसर। चलो नेक्स्ट, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख से आंख के जिस भाग पर पड़ता है वह है, तो क्या है? रेटिना। किसी दिन साइंस के वीडियो में कॉर्निया, रेटिना, आइरिस, पुतली, इन चारों में बहुत बेसिक से आप लोगों को समझाया जाएगा। आंख में जब पढ़ा रहे होंगे तो आंख आई का एक वीडियो आएगा, तो उसमें ये तीनों चारों चीज़ों का पूरा बेसिक से मैं फिगर सही से पूरा दिखेगा आप लोगों को, ठीक है। ये है कॉर्निया, देखें आप लोग किस प्रकार है। ये है कॉर्निया, इस प्रकार का होता है और ये लेंस होता है, ठीक है, लेंस अंदर और पीपल्स ये सिरा होता है इसका। ये देखें आप लोग, ये कॉर्निया जो बाहरी हिस्सा होता है और रेटिना का भाग ये होता है, ठीक है, रेटिना। और जैसे कि ब्लड का जो सर्कुलेशन होता है ना, यहाँ से होता है, ठीक है। और देखें आप लोग जैसे कि क्या है डिफिनेशन इसकी, जो आँखों, जो कॉर्निया होता है ना, आँखों का वह पारदर्शी भाग होता है जिस पर बाहर की प्रकाश पड़ता है, जिस पर जैसे यहाँ प्रकाश पड़ता है, बाहर की प्रकाश पड़ता है और उसका प्रत्यावर्तन होता है। प्रत्यावर्तन मतलब कि कुछ आँख का जो है मुचना, ठीक है। आँख का लगभग दो तिहाई भाग होता है जिसमें बाहरी आँख का रंगीन भाग, देखो ना, बाहरी आँख का रंगीन भाग, रंगीन भाग है ना, बाहरी आंख का रंगीन भाग, पुतली और लेंस का प्रकाश देने वाला हिस्सा होता है। कलर मालूम चलता है कौन सा कलर, तो बाहरी आंख का रंगीन भाग, पुतली और लेंस का प्रकाश देने वाला हिस्सा होता है, ठीक है। बाकी समझ गए होंगे आप लोग, बाकी बेसिक से और नेक्स्ट वीडियो में किया जाएगा आप लोग। और हंड्रेड क्वेश्चन फीडिंग है तो इसलिए ज़्यादा बेसिक्स नहीं। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है तो बी ऑप्शन टेस्ला हो जाएगा। डायनेमो किस डायनेमो से किस प्रकार का धारा होती है, तो धारा इसका राइट आंसर दिष्ट धारा हो जाएगा। व्यावसायिक मोटरों में किस प्रकार के चुंबक होता है, तो इसका राइट आंसर विद्युत चुंबक हो जाएगा, ठीक है, इसका राइट आंसर चुंबक हो जाएगा, विद्युत चुंबक। नेक्स्ट देखेंगे, मानव के वे दो महत्वपूर्ण भाग कौन हैं जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पादन होना अनिवार्य है, तो इसका राइट आंसर हृदय तथा मस्तिष्क हो जाएगा, ठीक है। विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्राय किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है, तो बी ऑप्शन नरम लोहा का। नरम लोहा होगा तभी विद्युत चुंबक बनाने का आसानी से बन पाएगा, ठीक है, नरम, बाकी पीतल नहीं, इस्पात नहीं, तो नरम हो जाएगा। विद्युत चुंबक का प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फैराडे ने, ठीक है। विद्युत चुंबकीय खोज किसने की, तो बस फैराडे ने। नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है, तो यूरेनियम। नाभिकीय ऊर्जा तभी प्राप्त होगी, आवश्यकता नाभिकीय ऊर्जा में यूरेनियम की ही आवश्यकता होती है, ठीक है, सिलिकॉन क्रोमियम कुछ नहीं। शारीरिक कार्यों को करने के लिए किस प्रकार की ऊर्जा का उपयोग किया जाता है, शारीरिक कार्यों को, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो कि पेशी ऊर्जा, पेशी के माध्यम से तभी कार्य हो पाता है। ऊर्जा के सभी रूप में अनंतता होता है, स्रोत किसे माना जाता है, तो किसे माना जाता है, डी ऑप्शन सूर्य। सूर्य जो प्रकाश होता है कौन सा विटामिन होता है, जो कि डी। नेक्स्ट देखेंगे, डेनमार्क को कहा जाता है, तो सी पवनों का देश कहा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, सौर सेल बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है, तो सिलिकॉन का, ठीक है। और जो एसडी कार्ड जो चिप होता है सिलिकॉन से ही बना होता है। अगला देखें, सौर सेल सौर ऊर्जा को किस ऊर्जा को रूपांतरित करते हैं, तो कैसे करते हैं बताएं आप लोग, ए ऑप्शन विद्युत ऊर्जा में। नेक्स्ट, निम्न में से किसका उपयोग खाना बनाने के ईंधन के रूप में किया जाता है, तो ये आप लोगों को कमेंट करना है। नेक्स्ट, कार्य का मात्रक है, तो कार्य का मात्रक क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर जूल हो जाएगा। अगला देखेंगे, ज्योति तीव्रता का मात्रक है, इसका कैंडला हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, मात-, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब से लागू की गई? तो 1971, ठीक है। खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? तो किस इकाई में माप सकते हैं? तो जो कि कैलोरी, मापना कैलोरी। विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? तो इकाई इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, एम्पियर, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? सदिश राशि नहीं है तो द्रव्यमान नहीं होगा, बाकी तो वेग है, संवेग है, कोणीय वेग है, मालूम होगा आप लोगों को, तो इसका द्रव्यमान नहीं है, बाकी सब है, ठीक है। पदार्थ का संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो इसका राइट आंसर द्रव्यमान हो जाएगा, ठीक है। अभी आप लोगों ने देखा कि द्रव्यमान सदिश राशि नहीं है, इसमें देखें पदार्थ का वह संवेग और वेग है अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जा, भौतिक राशि प्राप्त की जा सकती है, जो कि द्रव्यमान से। रॉकेट किस सिद्धांत का प्रकार करता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, तो आप लोग बताएं इसका रॉकेट किस सिद्धांत प्रकार करता है? तो इसका राइट आंसर संवेग संरक्षण हो जाएगा, जो कि सी ऑप्शन राइट आंसर। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो प्रतिपादन किसने किया? जो कि न्यूटन ने किया था। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? क्यूसेक से क्या मापा जाता है? जल का बहाव मापा जाता है। निम्न में से कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? तो प्रत्यास्थ कौन सा है? तो स्टील, ठीक है। वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? तो इसका राइट आंसर गुरुत्वाकर्षण, ठीक है। और हाँ, सर्वाधिक एक क्वेश्चन और बनता है गुरुत्वाकर्षण के बारे में, सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण कहाँ पर है? ऑप्शन बिंदु, इसका राइट आंसर बिंदु हो जाएगा, ठीक है। समय बर्बाद न करें, इसका राइट आंसर उसका बिंदु हो जाएगा, ठीक है, बिंदु पर होता है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के नजदीक है? तो एक बटा छः। अगला देखिए, आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर प्लावन का नियम हो जाएगा। श्यानता की इकाई है, तो इसका राइट आंसर पॉइज हो जाएगा, ठीक है। दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, अपकेंद्री बल, ठीक है, अपकेंद्री बल हो जाएगा, अपकेंद्री बल नहीं होगा, अपकेंद्री दूसरा है, अपकेंद्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब चलो अभिकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक है। तो समझ लेते हैं क्या है, इसी बहाने आप लोग समझ जाएंगे। अपकेंद्रीय बल के बारे में पहले समझेंगे बहुत अच्छी तरह से, जो कि सारे क्वेश्चन इससे बनते हैं कुछ। तो अभिकेंद्रीय बल क्या होता है, जैसे कि कार मुड़ना, ठीक है, कार है जा रही है, जो मुड़ रही है, अभिकेंद्रीय बल होता है, ठीक है। और ग्रहों का सूर्य का चक्कर लगाना, सूर्य चक्कर लगाता है ना, ठीक। और परमाणु के नाभिक के और इलेक्ट्रॉनों का चक्कर लगाना, इलेक्ट्रॉन जब चक्कर छोटे छोटे से लगाते हैं, तो ये समझ लीजिए कोई चीज़ है, अगर कोई बाइक से जा रहा है ना, तो बाइक से जा रहा है, ये जब मुड़ता है ना, ये मुड़ेगा तो सीधा इसका किधर को जाएगा, ये इधर का आएगा ना, तो अंदर केंद्र की ओर मान के चलिए, ठीक है, केंद्र की ओर होता है। बस इसका मेन पॉइंट क्या है, केंद्र की ओर होता है अभिकेंद्रीय बल। जब कोई चीज़ जा रहा है, गाड़ी से मुड़ेगा तो केंद्र की ओर झुकेगा ना एकदम से, तो यही एक केंद्र की ओर बल हो जाएगा। और हाथ से रस्सी घुमाना अभिकेंद्रीय बल होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा केंद्रीय बल के बारे में देख लेते हैं, केंद्रीय बल के बारे में समझेंगे अच्छी तरह से। ये केंद्र के विपरीत बाहर की ओर होता है, ठीक है, विपरीत है, ठीक है, विपरीत बाहर की ओर, ठीक है, बाहर की ओर कैसे देखेंगे। वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन जो घूमती है ना, वॉशिंग मशीन दूध से निकाल, क्रीम निकालना, जैसे दूध जो मथानी होती है, जब घुमाते हैं ना इसको, तो ये दूध को बाहरी की ओर नहीं भागता है, देखा होगा जब घुमाते हैं तो घूमता है बाहर की ओर, ठीक है, पानी बाहर चला जाता है। जैसे मशीन है वॉशिंग मशीन और क्रीम मशीन, बाकी से कुआं हो गया, जब पानी निकालते हैं तो पानी भागता है, ठीक है, विपरीत है, बस समझ गए होंगे आप लोग। चलो अगला देखते हैं जल्दी से। चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है, तो इस, इसका राइट आंसर बताएं आप लोग, तो स्थैतिक ऊर्जा हो जाएगा। नेक्स्ट, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग कमेंट करें। नाभिकीय संलयन हो जाएगा, नाभिकीय संलयन द्वारा, डी ऑप्शन। नेक्स्ट देखेंगे, वायुमंडल में बादलों को तैरने का कारण क्या है, तो इसका राइट आंसर घनत्व। नेक्स्ट, वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या परिवर्तित रहेगा, तो इसका राइट आंसर घनत्व राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, तृतीय नियम, ठीक है। बताना तो ये भी था, प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम क्या है, लेकिन चलो फिर वीडियो में देखेंगे। बहुत अच्छे क्वेश्चन है। एंगस्ट्रॉन्ग क्या मापता है, तो तरंग दैर्ध्य। अगला, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया, तो राइट आंसर जो कि सी हो जाएगा, डीवी। नेक्स्ट देखेंगे, लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का कारण क्या होता है? तो पृष्ठ तनाव हो जाएगा। हाँ ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। और चलो पृष्ठ तनाव के बारे में थोड़ा सा एग्जाम्पल क्वेश्चन जो बनते हैं वो केवल जानेंगे, ठीक है, जल्दी से जान लेते हैं। पहले थोड़ा डिफिनेशन देख लेते हैं। अपने क्षेत्र को कम रखने की प्रकृति ही पृष्ठ तनाव कहलाती है। जो अपने जो क्षेत्र होता है कम करना, ठीक है, कम करना, कम रखने की प्रकृति ही पृष्ठ तनाव कहलाती है। जैसे कि ठंडा पानी कम है तो अघुलनशील, अघुलनशील क्षेत्र कम हो जाएगा। आखिरकार है, अगर गर्म पानी से कपड़ा धोते हैं तो क्या हो जाएगा, जल्दी से घुलनशील होगा, साबुन घुल जाएगी, है ना। गर्म है तो घुलनशील ज़्यादा है तो क्षेत्रफल भी प्लस होगा, समझ गए ना। जैसे नमक या अल्कोहल, एग्जाम्पल that. अब क्वेश्चन जो बनते हैं, साबुन के घोल का बुलबुला बड़ा बनना तो पृष्ठ तनाव ही कहलाता है। और जैसे कि जान लेते हैं, मच्छर मारने के लिए तालाब में तेल डाल देना, ये भी पृष्ठ तनाव है। एग्जाम में क्या पूछा जाएगा मालूम है? एग्जाम में ऐसा पूछते हैं कि जैसे कि पानी के बूंद का गोला बनना अधिकांश एग्जाम में आता है, तो पृष्ठ तनाव ही होता है, ठीक है, पृष्ठ तनाव के कारण। और गर्म पानी या डिटर्जेंट मिले पानी से कपड़े अच्छी तरह साफ होना, ये भी पृष्ठ तनाव। समुद्री लहर शांत करने के लिए तेल डाल देना, तो पृष्ठ तनाव। पानी के गोल बूंद तो होता ही है। सुई का जल में तैरना का, हाँ ठीक है ना, कपूर को जल में नाचना, ये भी पृष्ठ तनाव कहलाता है। और गर्म सूप का ठंडे सूप की अपेक्षा ज़्यादा स्वादिष्ट लगना, समझ गए आप लोग ना? समझ गए हैं तो आप लोग लाइक करें जरूर। अगला देखते हैं अब, निम्नलिखित में से किस द्रव का घनत्व सबसे कम है? तो सबसे कम किसका है? तो जो कि पेट्रोल। एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? एक हॉर्स कितने वाट का बराबर होता है? पावर कितने वाट के बराबर होता है? तो 746, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, बर्नौली प्रमेय आधारित है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ऊर्जा संरक्षण पर, ठीक है। बर्फ पर दाब बढ़ने, बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? तो गलनांक क्या होगा? घट जाएगा। निम्नलिखित में से किसकी ऊष्मा धारिता अधिक है? तो बी, जल। निम्नलिखित में से किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होता है? तो इसका राइट आंसर भाप हो जाएगा।
अगला देखते हैं, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? तो ए संवहन। नेक्स्ट, निम्नलिखित द्रवों में कौन सा ऊर्जा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? द्रवों में कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो पारा। नेक्स्ट देखेंगे, ठोस से द्रव में पदार्थ का अवस्था परिवर्तन कहते हैं, तो क्या कहते हैं? जो कि गलन। ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? राइट आंसर ऊर्ध्वपातन। अगला देखेंगे, किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर वाष्पीकरण। ठीक है, तो समझ गए होंगे आप लोग। नेक्स्ट देखेंगे, ऊष्मा की गति की प्रथम नियम से संरक्षित होता है तो क्या होता है आप लोग बताएं। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ऊर्जा। यदि किसी स्थान के तापमान में सहसा वृद्धि होती है तो आपेक्षिक आर्द्रता क्या होती है? राइट आंसर घटती है, आर्द्रता घटती है। ठीक है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है तो प्रकृति होती है तो क्या इसका राइट आंसर अनुदैर्ध्य। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है? इस्पात में। ठीक है, ध्वनि तरंगें किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो इसका राइट आंसर परावर्तन हो जाएगा। रेडियो का समस्वरण स्टेशन उदाहरण है, तो राइट आंसर अनुनाद हो जाएगा। ठीक है, डॉपलर प्रभाव संबंधित है, डॉपलर प्रभाव संबंधित है, तो इसका राइट आंसर ध्वनि हो जाएगा। हैं, समझ गए होंगे आप लोग। कौन सी तरंगे शून्य से संचरण नहीं कर सकती? तो 89 is the right answer B ध्वनि। जब ध्वनि तरंग चलती हैं तो वे अपने साथ क्या ले जाती हैं? राइट आंसर ऊर्जा, राइट आंसर। नेक्स्ट देखेंगे 91 नंबर, जब प्रकाश के लाल, हरा व नीला रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग होता होगा है, तो होगा क्या होगा इसका? समझ गए होंगे आप लोग। 91 is the right answer C सफेद। कैमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोग किया जाता है, लाया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस का मतलब, ठीक है, सॉरी उत्तल लेंस इसका राइट आंसर हो जाएगा। उत्तल लेंस के बारे में बताया आप लोगों को काफी से। नेत्रदान में दाता की आंख किस हिस्से की प्रतिरोपित किया जाता है? तो कॉर्निया। मायोपिया से क्या तात्पर्य है?
निकट दृष्टि दोष। अगला देखेंगे, जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? तो समझें आप लोग, राइट आंसर क्या होगा इसका? अवतल लेंस। तो हमारे क्वेश्चन आंसर बताने से पहले आप लोग सॉल्व कर लिए, समझ लिया करें और सोच लिया करें इसमें हमारा कौन सही होगा, तो इसी बहाने आप लोगों की प्रैक्टिस भी होती रहेगी, ठीक है। तो पाँच सेकंड तीन सेकंड के बाद आंसर बोलते ही हैं, तब तक आप लोग पढ़ लें क्वेश्चन और आंसर देख लें जो है, अगर आता है तो समझें आप लोग कितने सही निकलते हैं। तो कमेंट जरूर करें हमारे हंड्रेड में कितने आंसर सही हुए, ठीक है। क्वेश्चन सही हुए तो आप लोग। प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है? तो सी कांच, प्रकाश की गति कांच, राइट आंसर। किसी तारे के रंग से तारे के क्या पता चलता है? तो पता क्या चलता है? जो कि तारे का ताप। पीले रंग का पूरक है, पूरक रंग है तो नीला। पानी के ऊपर तेल परत चमकना उदाहरण है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो व्यक्तिकरण, ठीक है, व्यक्तिकरण हो जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर, ठीक है। अब चलो थोड़ा सा अलग से पॉइंट जान लेते हैं, अच्छे क्वेश्चन गति के नियम के बारे में समझेंगे। तो प्रथम नियम क्या होता है? जड़त्व का नियम, ठीक है, जड़त्व का नियम होता है। तो इसके बारे में पहले समझेंगे बेसिक से। यदि कोई वस्तु स्थिर या गतिशील है तो वह तब तक उसी में बनी रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगता। कोई वस्तु है जब तक इसमें बल नहीं लगेगा तो कैसे आगे बढ़ेगी ना, समझ गए होंगे, एग्जाम्पल भी समझेंगे लास्ट में अभी। और देखें सेकंड पॉइंट क्या है, वह प्राकृतिक जो किसी वस्तु की गति विरामावस्था में परिवर्तन का विरोध करता है, ठीक है। और जैसे कि मापते कैसे हैं, द्रव्यमान, द्रव्यमान अगर ज़्यादा है, द्रव्यमान, द्रव्यमान अगर ज़्यादा है तो जड़त्व भी ज़्यादा होगा, जड़त्व भी, भी प्लस होगा, ठीक है। अगर द्रव्यमान कम है तो जड़त्व भी कम हो जाएगा, समझ गए होंगे आप लोग। जैसे कि एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल ही पूछा जाता है एग्जाम में, बाकी नॉलेज के लिए है। बाकी क्वेश्चन कैसा पूछता है, बस के चलने पर व्यक्ति के पीछे पीछे गिरना, बस के चलने पर व्यक्ति के पीछे गिरना व ब्रेक मारने पर, जब कोई व्यक्ति जब ब्रेक मारता है तो कहाँ पर कैसे गिरेगा, पीछे तो गिरेगा ना। व्यक्ति आगे की ओर झुकना, जब ब्रेक मार देगा व्यक्ति तो आगे की ओर अचानक झुक जाएगा ना।
ट्राई करना आप लोग। और जैसे कि धूल भरे गद्दे व ऊनी वस्त्र को पीटने पर, जब रजाई गद्दा होता है इसमें जब धूल भर जाती है तो ठोकते हैं डंडा से, तो धूल के कण का नीचे गिरना, ये भी क्या है, क्या है, जड़त्व का नियम। समझ गए होंगे आप लोग, जड़त्व का नियम पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। साइंस सभी एग्जाम में पूछी जाती है, कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जो साइंस ना आती हो। और पेड़ के टहनी हिलाने पर फल पत्ती का गिरना जड़त्व का नियम कहलाता है, ठीक है, समझ गए होंगे। आप देख लेते हैं गति का, अब देख लेते हैं कुछ अलग से जो पॉइंट बनते हैं कैसे होते हैं। अभी आप लोगों ने जड़त्व का प्रथम नियम आप लोगों ने देखा, प्रथम नियम जड़त्व। अब दूसरा नियम देख लेते हैं जल्दी से। किसी वस्तु, दूसरा नियम क्या है, एक मिनट, दूसरा नियम देखेंगे। किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर उस पर लगाने पर असंतुलित बल की दिशा बल के समानुपाती होता है, ठीक है, समानुपाती होता है। और पॉइंट क्या है, जैसे बाल जो कि कैच करते समय हाथ को पीछे ओर ले जाना, जब कोई बॉल आती है तो जब हाथ से कैच लिया जाता है तो क्या होता है, पीछे की ओर जाया जाता है, तब तो कैच ले पाते हैं, ले जाना। और गति का तीसरा नियम देखेंगे। गति का तीसरा नियम क्या है, जब हम किसी, गति का तीसरा नियम क्या है, जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर उतना ही बल लगाती है। जैसे पृथ्वी पर चलना, ठीक है, पृथ्वी पर जब लोग चलते हैं ना, पृथ्वी पर चलना, पृथ्वी जब चला जाता है, बंदूक चलाने पर गोली को आगे बढ़ाना तथा बंदूक को पीछे और हटना, नाव पर बैठकर नाव के, नाव के पानी को डंडों से पीछे ढकेलना। जब होता है, जब नाव चलाता है केवट, जब पानी भरा होता है ना तो डंडा से चलाता है तो पानी कैसे काटता है, पीछे डंडे, डंडा ले जाता है ना, ढकेलना मतलब बोलता है, ठीक है, ढकेलना होता है। तो ये गति का तीसरा नियम है। तो फिर से रिवीजन, गति का तीसरा नियम क्या है, बंदूक चलाना, बंदूक चलाने पर पीछे गो, आ, गोली आगे बढ़ाना तथा बंदूक पीछे और हटना, नाव बैठकर नाव के पानी के डंडों से ढकेलना, ठीक है। रॉकेट के सिद्धांत एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं। रॉकेट गति के तीनों नियम पर काम करता है, नहीं, ये संवेग संरक्षण का सिद्धांत कार्य करता है, पर करता है, ठीक है। तो समझ गए होंगे आप लोग। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं, काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो, है तो साइंस बहुत। और हाँ, साइंस के वीडियो कुछ प्रैक्टिस सेट में डाल दिया, प्रैक्टिस सेट पढ़ा दिया गया था, साइंस क्वेश्चन आप लोग देख लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आने वाला है, एनटीपीसी दिसंबर में clear notification, air force, army, police, science सभी एग्ज़ाम पूछी जाती है, ठीक है। कोई भी एग्ज़ाम हो तो आप लोग याद रखें।
ठीक। और हाँ, कुछ क्वेश्चन और बनते हैं, जान लेते हैं जल्दी से। मापक यंत्र, ठीक है, बनते हैं ना क्वेश्चन, तो मापक यंत्र जल्दी से जान लेते हैं। पचास क्वेश्चन है लगभग, देख लेते हैं जल्दी से। एडियोमीटर किससे मापते हैं? ध्वनि की तीव्रता से एडियोमीटर, ठीक है, ध्वनि तीव्रता एडियोमीटर से मापते हैं। वाहन द्वारा तय की गई दूरी, जो वाहन जब चलाते हैं तो इसकी जो दूरी को जो मता मापते हैं तो ओडोमीटर से, ठीक है, ओडोमीटर से नापते हैं, ठीक है। ऊंचाई, जो ऊंचाई होती है ना, ऊंचाई किससे? अल्टीमीटर से, अल्टीमीटर से मापते हैं। और देख लेते हैं प्रकाश की तीव्रता किससे मापते हैं? लक्स मीटर से मापते हैं। दूध का घनत्व लैक्टोमीटर, दूध का घनत्व लैक्टोमीटर से, ठीक है, लैक्टोमीटर। अगला देखते हैं हाइग्रोमीटर से क्या मापते हैं? हवा की आर्द्रता का मापना। और गैल्वेनोमीटर से विद्युत धारा उपस्थित का जांचने में, आमीटर विद्युत धारा मापने में, वोल्टमीटर विभवांतर मापने में, मैनोमीटर गैसों का दाब, सिस्मोग्राफ भूकंप की तीव्रता मापने में, थर्मामीटर ताप मापने में, पायरोमीटर उच्च मापने में, विकिरण ताप मापी सूर्य जैसे प्रकार, ठीक है। एनोमीटर वायु की गति मापते हैं, एनोमीटर से वायु की गति। कैरेटोमीटर, तो इसका राइट आंसर स्वर्ण की शुद्धता मापते हैं। स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप हृदय की ध्वनि सुनने से जो डॉक्टर लोग लगाते हैं, जैसे बोलते हैं आला, ठीक है, समझ गए होंगे ना। नेक्स्ट देखते हैं स्फेग्नोमीटर रक्तचाप मापने में, फैदोमीटर समुद्र की गहराई नापने में, और पॉलीग्राफ, पॉलीग्राफ क्या है इसके बारे में समझते हैं पहले। पॉली जो ग्राफ होता है ना, ये क्या होता है? झूठ का पता लगाया जाता है इससे। जब चोर या कुछ कुछ होता है ना, पुलिस लोग यहाँ पर क्या है कि झूठ का जब पता लगाया जाता है पॉलीग्राफ से ही लगाया जाता है, ठीक है। चलो और देखते हैं जल्दी से। अब क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? फोनोमीटर ध्वनि की तीव्रता मापते हैं, ठीक है। बस इतना ही क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ज़्यादा नहीं, इसी से क्वेश्चन बनते हैं, तो याद कर लिए होंगे आप लोग। और लास्ट पॉइंट देख लेते हैं केशकत्व, ठीक है, केशकत्व पूछा जाता है एग्जाम में, केशकत्व के बारे में अच्छा समझेंगे, ठीक है, जल्दी से जान लेते हैं, जल्दी से एग्जाम्पल ही केवल समझेंगे, ठीक है। केस करनली जो होता है जल का उतरना चढ़ना होता है। एग्जाम्पल जैसे कि मार्कर से लिखना, मार्कर से जैसे लिखा जाता है, ये केशकत्व, ठीक है। और तौलिया का एक सिरा पानी में डालने पर पूरी तरह से भींग भींग जाती है, तो ये भी केशिकत्व होता है। लैंप में बत्ती से तेल का ऊपर चढ़ना, ये एग्जाम में अभी आया था, एयरफोर्स में अधिकांश पूछा जाता है ये क्वेश्चन। लैंप में बत्ती से तेल का ऊपर चढ़ना, मनुष्य के शरीर के भीतर ए, अंदर रक्त का बहना, ठीक है। और पेड़ में पानी जब डाला जाता है तो जड़ में जाता है, तो इसी से सर्कुलेशन होता है ना, तो ये भी एक केशिकत्व का ही नियम है, ठीक है। और बस इतना ही क्वेश्चन है, आप लोग समझ गए होंगे। से जल व खनिज लवण में जड़ से पूरे पूरे पेड़ भाग पर पहुंचना, ये भी केशिकत्व बताया आप लोगों को, है ना। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को इसी प्रकार वीडियो मिलते रहेंगे। आप लोग बस स्टडी करें, लाइक शेयर ज़रूर करते रहें ताकि चैनल ग्रोथ हो सके। और मैथ अगर नहीं देखा है परसेंटेज, कल हो सकता है कि मैथ का वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है।